सर अभी तक leverage में क्या क्या देख लिया हमने? leverage में हम पहले फॉर्मूले के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस कर लेते हैं। leverage को कैलकुलेट करने के ना, वैसे कितने टाइप के leverage थे हमारे? तीन टाइप के leverage थे सर। कौन कौन से leverage तीन टाइप के हमारे? एक है हमारा when simple data given, जो अभी तक करते आए वो सिंपल ही डेटा था, एक साल का दे देते थे, एक साल इन द सेंस के एक बार का डेटा दे देते थे, जस्ट उसी को करना था। When more than one year data जब हो, या फिर परसेंटेज चेंज वाला डेटा आपको दे दे तो कैसे कैलकुलेट करोगे? ठीक है सर, इस वाले केस में तो तीनों फार्मूले बड़े सिंपल सिंपल थे, वहां भी सिंपल ही है। इस वाले केस में आपने बताया सर डीओएल अगर होगा तो बहुत सिंपल सी बात है, हम कैसे निकालेंगे? डीओएल के केस में हम कर देंगे कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय EBIT। Sir अगर हमारा क्या होता है सर, डीएफएल होता है तो हम क्या कर देंगे, EBIT divided by EBT। Sir अगर हमारा डीसीएल है तो, सर अगर हमारा डीसीएल है तो, तो क्या करेंगे? वेरी सिंपल, आप ये भी कर सकते हो डीओएल इंटू में डीएफएल, ठीक है, या इसके जगह पे आप क्या कर सकते हो, contribution divided by EBT। In case आपको ईबीटी नहीं पता चल रहा तो वहां पे ना आप ईपीएस भी लिख सकते हो, अभी पता चल जाएगा, मैं करवा दूंगा। कुछ बच्चों को दिक्कत आई होगी सर ईपीएस बोल रहे कहीं पे। जब परसेंटेज चेंज होता है तो अगेन तीन ही डेटा निकालने होते हैं हमें। क्या क्या होता है? अब फिर से हमें डीओएल निकालना होगा, लेकिन डीओएल का फॉर्मूला क्या हो जाता है? परसेंटेज चेंज, मैं चेंज के लिए डेल्टा बना रहा हूं, ठीक है ना, परसेंटेज चेंज इन EBIT या मैं इसको थोड़ा सा ना अलग तरीके से लिखना चाहूँगा, क्योंकि ये तो हो गया, आपको समझ में आ गया होगा, थोड़ा अलग से। इस वाले केस में तीन बातें होंगी। DOL is equal to percentage change in EBIT divided by percentage change in sales, priority sales रहेगा या फिर कंट्रीब्यूशन, अगर सेल्स नहीं पता तो कंट्रीब्यूशन। दूसरे फॉर्मूले की बात करें डीएफएल, इसका फॉर्मूला आता है परसेंटेज चेंज ईबीटी, या फिर अगर आप यहाँ पे ईपीएस भी ले सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, divided by percentage change in EBIT, percentage change in EBIT. Sir तीसरा DCL percentage change in EPS divided by percentage change in sales, या फिर जो कंबाइन करके हमें मल्टीप्लाई करके निकालते थे वो तो यहाँ पे भी रहेगा। तो कुछ एक फॉर्मूला ये है जिसके हेल्प से आपको operating leverage या combined leverage निकालना है। जहां जहां पे आपको बोला जाता था कि इतने परसेंट सेल इंक्रीज हो गया, जैसे एक क्वेश्चन हमने किया था कि इतने परसेंट अगर सेल्स इंक्रीज हो जाए तो बताओ, तो हम इस फॉर्मूले की मदद से परसेंटेज चेंज, क्योंकि हमारा जो leverage है ना, leverage बेसिकली क्या बताता है कि आपका चेंजेस क्या आ रहा है फिक्स कॉस्ट की वजह से, और हम नॉर्मली इसमें कंपैरिजन करते हैं डेटा कि हम अगर, क्योंकि आपको अगर पता चल जाए एक डिजिट के डेटा पे, अगर मैंने बोला 5000 यूनिट सेल है, उसी के ऊपर आपने operating leverage निकाल लिया तो कोई फायदा नहीं, आपको एक 6000 यूनिट पे भी निकालना पड़ेगा, तब कंपेयर कर पाओगे हाँ भाई बेटर है या फिर नहीं बेटर है उसके हिसाब से। तो जब कभी भी आपको परसेंटेज के फॉर्मेट में गिवन हो, अब आप एक चीज नोटिस करना, फॉर्मूले को याद करने का या रिमाइंड रखने का सिंपल सा तरीका है, इसका जस्ट अपोजिट हो गया, यहाँ पे कंट्रीब्यूशन, या मैं यहाँ पे सेल्स भी लिख देता हूँ सर, तो देखो यहाँ पे क्या हो गया, अपोजिट हो गया ईबीआईटी और ये नीचे आ गया, चेक करो।
है ना। यहाँ पे क्या हुआ, ईबीआईटी अपॉन ईबीटी, यहाँ उल्टा हो गया। सेम यहाँ वाले पॉइंट में भी यही हुआ। तो फॉर्मूले याद रखने में कोई ज्यादा दिक्कत नहीं है, आपको सिंपल वाले अगर याद है तो आप ये इजीली फॉलो कर सकते हो। जब आपको कंपैरिजन या परसेंटेज के टर्म्स में आपको पूछा जाए तो इस तरीके से आप निकाल सकते हो। ईबीआईटी क्या होता है हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, सेल्स कंट्रीब्यूशन क्या होता है हम पहले, और बाकी सारी चीजों पे हम पहले ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि किस तरीके से क्या रहता है, ठीक है। मैंने इससे रिलेटेड एक होमवर्क दिया था आपको, इससे रिलेटेड एक होमवर्क दिया था, calculate change in EPS if sale expected increase by 5%। अब चेंज वाला आ गया ना, और ईपीएस की अगर हम बात करें तो ईपीएस कहाँ यूज होता है सर? माइक्रो इकोनॉमिक्स डन हो गया, अच्छा बच्चे कह रहे हैं हो गया, हो गया, ठीक है। देखिए ईपीएस कहाँ इन्वॉल्व है, एक तो ईपीएस एफ एफ में है financial leverage में, और एक है कंबाइन में, ठीक है। अगर आप डायरेक्टली निकालना चाहते हैं विदाउट वो डिटेल सॉल्यूशन, मैंने परसेंटेज चेंज करके भी बताया था वो विदाउट डिटेल सॉल्यूशन, तो आप क्या कर सकते हो, अगर आपको डीएफएल पता है तो आप इजीली परसेंटेज निकाल सकते हो। जैसे इस वाले सवाल में आपको इंफॉर्मेशन गिवन था EBIT, profit, profit before tax, और क्या दे रखा था हमें, फिक्स कॉस्ट। कहता है calculate the percentage change in EPS, EPS में कितना परसेंटेज चेंज होगा अगर हमारा इंक्रीज हो जाए कितने परसेंट से, 5% से, क्या इंक्रीज हो जाए, सेल्स। अब आपको यहाँ पे क्या चाहिए, सेल्स की बात कर रहा है तो सेल्स किस किस पॉइंट में आएगा। एक तो सेल्स हमारा किस पॉइंट में आ जाएगा अगर हम फॉर्मूले की बात करें तो सेल्स एक तो इस वाले फॉर्मेट में आ रहा है, लेकिन हम ईपीएस नहीं निकाल सकते यहाँ से चेंज, एक इस वाले में आ रहा है, ठीक है। लेकिन आपको यहाँ पे क्या चाहिए, डीसीएल निकालना ही निकालना पड़ेगा। अगर आपने डीसीएल नहीं निकाला तो नहीं होगा। तो सिंपल सी बात है, ये आप दूसरे तरीके से भी कर सकते हो और इस शॉर्टकट तरीके से भी कर सकते हो। तो अगर इसका जिस बच्चों ने आंसर बोला, सभी बच्चों ने बोला कि सर हमारा तो आ गया है आंसर, मैं फिर भी इसको दोनों तरीके से कर देता हूं, है ना।
या जिसका आंसर मैच नहीं होगा, दो मिनट लगना है, मैच कर देते हैं, इसके बाद आगे चलेंगे। चलिए सर, सबसे पहले क्या लिख लें हम? सेल्स। क्वेश्चन में नहीं गिवन, छोड़ देते हैं। सीधा क्या दे दिया क्वेश्चन ने? ईबीआईटी दे दिया। क्वेश्चन ने क्या दे दिया? ईबीआईटी। माइनस में वीसी नहीं दे रखा, भी छोड़ देते हैं। अब कंट्रीब्यूशन नहीं दे रखा लेकिन निकाला जा सकता है। माइनस में क्या करते हैं हम? फिक्स कॉस्ट, और उसके बाद क्या आता है हमारा? सवाल ने ये दे दिया है, यानी ईबीआईटी कितने हैं? ग्यारह लाख। अगर फिक्स कॉस्ट हमें गिवन है कितना? सात लाख, तो ये माइनस करने के बाद ही आया होगा, तो हम इसको प्लस कर देंगे तो आ जाएगा अठारह लाख बीस हजार। ठीक है, अब इसने क्या पूछा? ईपीएस में are expected to increase by five percent. कहता है calculate the percentage change in EPS. EPS में कितना होगा अगर हमारा सेल्स कितना बढ़ जाए? पांच परसेंट से बढ़ जाए। तो सेल्स बढ़ना और कंट्रीब्यूशन बढ़ना बात एक ही है। ठीक है, सेल्स बढ़ना या कंट्रीब्यूशन बढ़ना बात एक ही है, क्योंकि मैंने देखो कहीं कहीं पे, आप ध्यान से देखो तो कहीं कहीं पे मैंने यहाँ पे आपको सेल्स और कंट्रीब्यूशन दोनों लिखा है, क्योंकि वेरिएबल कॉस्ट सेल्स यूनिट के टर्म्स में ही चेंज होता है हमेशा, है ना। वेरिएबल कॉस्ट जो होता है सेल्स यूनिट के टर्म्स में होता है। तो जैसे आपने पहले एक बार जो सिंपल हमने सीखा था उससे भी कर देते हैं इस सवाल को, और दूसरे से भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे du निकल जाएगा। Du क्या आएगा बताओ? डिवाइड कर दो इसको जल्दी से। हाँ, वन पॉइंट वन पॉइंट सिक्स, ये आ गया du। अब हम चाहते हैं कि हमारा सेल्स कितना इंक्रीज हो जाए, पांच परसेंट। एक कॉलम इधर बना लेते हैं। तो पांच परसेंट सेल्स तो नहीं पता, लेकिन कंट्रीब्यूशन को इंक्रीज कर सकते हैं। पांच परसेंट बढ़ा दीजिए, उन्नीस लाख ग्यारह हजार। फिक्स कॉस्ट सेम रहेगा।
माइनस सात लाख, बारह लाख ग्यारह हजार। मैं लॉन्ग मेथड ले रहा हूँ, उसके बाद शॉर्टकट पे आ जाएंगे। और क्या इंटरेस्ट वगैरह दे रखा है आपको सवाल में? कुछ नहीं दे रखा। तो अगर मैं इसमें से माइनस कर दूं इंटरेस्ट जो नहीं पता तो वो जीरो होगा। तो इसका मतलब सर अगर वो जीरो हुआ तो हमारा ईबीटी भी कितना आ जाएगा। लेकिन हाँ प्रॉफिट बिफोर टैक्स दे रखा है तो बीच का डिफरेंस इंटरेस्ट होगा। एक मिनट, मैंने थोड़ा सा इसमें ना एक पॉइंट आगे ले जाना है, अभी डीएफएल छोड़ देते हैं। यहां आ गया प्रॉफिट बिफोर टैक्स, और इसी को हम क्या बोलते हैं पता है? ईबीटी, जो कि हमें क्वेश्चन में गिवन था। क्या गिवन था क्वेश्चन में? तीन लाख बीस हजार। और यहां के बीच का जो डिफरेंस रहेगा वो क्या रहेगा? इंटरेस्ट। तो हमारा देख लेते हैं ग्यारह लाख बीस हजार, हाँ आठ लाख, हाँ कितने आ गए? सीधा आठ लाख है, ठीक है। तो इंटरेस्ट भी सेम ही रहेगा यहां भी। मैं दोनों मेथड से करके दिखा रहा हूं, लॉन्ग भी और शॉर्ट भी। अभी बस पांच मिनट दीजिए क्योंकि मुझे कंपैरिजन करना है ना। यह आएगा चार लाख ग्यारह हजार, ठीक है। यहां पे हमें अब देखो यहां पे ईपीएस है और ईपीएस हमेशा ईपीएस is equal to, अब ध्यान रखना ईपीएस कई बार ईपीएस is equal to आपका ईबीटी हो जाता है अगर आपके सवाल में टैक्स का रेट ना गिवन हो, टैक्स नो गिवन, समझे बात? क्योंकि टैक्स मान लो जीरो तो फिर उसके बाद माइनस करके तो ईपीएस ही आ जाएगा, वो वही आ जाता है एक बार। कई बार ईपीएस ईबीटी को मतलब बराबर ही मान लेते हैं एक बार को। आप ईपीएस का मतलब तो वैसे अर्निंग पर शेयर होता है, लेकिन हम यहाँ पे शेयर से डिवाइड ना करके हम सिंपली मान सकते हैं जो ये प्रॉफिट बचा है ना ये ईपीएस ही के बराबर ही है, क्योंकि टोटल के फॉर्म में वही ईपीएस ही आएगा, ठीक है। अब हम पहले डीयूएल निकाल लें। वैसे डीयूएल की जरूरत है नहीं, पूछा ही नहीं है। हमें चाहिए क्या? डीएफएल। हमें ईपीएस किसमें यूज होता है? financial leverage में, तो डीएफएल चाहिए। डीएफएल निकालो, इसका क्या है? एक लाख ग्यारह लाख बीस हजार डिवाइडेड बाय तीन बीस, थ्री पॉइंट फाइव। आप भी चेक करना क्या रहा है, थ्री पॉइंट फाइव। अब हमारे सेल्स कितना बढ़ गया? पांच परसेंट। हमने बढ़ा दिया पांच परसेंट सेल, एक तरीके से नहीं गिवन था, मैंने बोला कंट्रीब्यूशन सेल्स को ही मान लो, बढ़ा दिया। अब पूछ रहा है कि भैया ईपीएस में कितने परसेंट इंक्रीमेंट लगेगा अगर हम सेल्स को इंक्रीज कर दे फाइव परसेंट तो ईपीएस में, एक तो हम यहां से चेंज निकाल सकते हैं, ईपीएस में चेंजेस आ जाएगा कैसे, इन दोनों का डिफरेंस तीन लाख बीस हजार माइनस तीन बीस माइनस चार लाख नाइन्टी वन और डिवाइडेड बाय बेस ले लो, बेस क्या है हमारा? तीन बीस इंटू में हंड्रेड, तो कितने आ गए, कितने परसेंट? मेरा अलग क्यों आ रहा है? हाँ, twenty eight point four three seven five. एक तो ये हो गया। अभी अभी फॉर्मूला लिखा है हमने, कहाँ चले गया, बार बार किधर चला जाता है, ये लिखा है। एक अगर आपको डीएफएल पता हो तो आप आराम से क्या निकाल सकते हो, परसेंटेज चेंज इन ईपीएस, क्योंकि आपको डीएफएल आप पता चल गया, आपको ईबीआईटी परसेंटेज चेंज पता है, ठीक है, और आपके बाद इसके बाद आपको ईबीटी यानी ईपीएस परसेंटेज ऑटोमेटिकली डिफरेंस आपका आ जाएगा। लेकिन इसके लिए आपको दो चीजों को पता होना जरूरी है, एक तो हमें पता था पहले से, दूसरा आपको परसेंटेज चेंज इन क्या निकालना पड़ेगा, ईबीआईटी कितना परसेंट चेंज है, और एक आपका फिर ईपीएस निकल सकता है। तो इस वाले सवाल के अंदर देखा जाए तो हम इस मेथड से हमने दोनों चीजें निकाल लिया। दूसरा निकालना, दूसरे वाले जो परसेंटेज वाला मेथड बताया, आप करना चाहते हो तो कर सकते हो। फिर आपको क्या निकालना पड़ेगा, अल्टीमेटली आपको एक और निकालना पड़ेगा percentage change in EBIT. Percentage change in EBIT क्या है, थोड़ा सा लेंदी हो जाएगा ये, हम बस एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं और कुछ नहीं। ग्यारह लाख बीस हजार माइनस बारह लाख ग्यारह हजार नाइन्टी वन डिवाइडेड बाय ग्यारह लाख, सर ये आ गया eight point one two five into में हंड्रेड है एम्प्लाइड, आप मान लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद हमें क्या करना है, फॉर्मूला रखना है, percentage D F L is equal to percentage change in EPS divided by percentage change in EBIT. DFL क्या आया था बताओ, three point five. Percentage change in EBIT, यहाँ ईपीएस रख दो, परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी क्या है, eight point one two five, multiply कर लीजिए इसको थ्री पॉइंट फाइव से, तो वही आ गया हमारा। एग्जामिनर आपसे कभी भी ये नहीं कहेगा कि आपको यही तरीके से करना है, वो आपकी मर्जी है। बस इस सवाल में, इस क्वेश्चन में हमें क्या पता चला कि सर अगर हमें सेल्स का परसेंटेज बोले या कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज बोले, बात बराबर होता है, क्योंकि वेरिएबल कॉस्ट और इनके बीच में कॉम्बिनेशन की बात करें तो सेम रेशियो में परसेंटेज चेंज हो रहा होगा।
ठीक है ना। अगर हमें और भी, अगर हमें सेल्स निकालने को बोला जाए, क्या हम सेल्स निकाल पाएँगे यहाँ? अगर जब तक हमें या तो कंट्रीब्यूशन का रेशो दे देता है या हमें वेरिएबल कॉस्ट का रेशो दे देता, किसी का भी दे देता तो हम निकाल पाते। यहाँ पे हमें क्वेश्चन को इसी तरीके से करना होगा। ये वाला जो पार्ट हमने किया है that is ये वर्किंग नोट में चला जाएगा और फेयर पार्ट आपका ये माना जाएगा जो फॉर्मूला लिख के कर सकते हो। आठ लाख इक्यानवे हजार बच्चे बता रहे हैं इंटरेस्ट, आठ इक्यानवे इंटरेस्ट देखना, चेक करो एक बार ठीक से, माइनस करो। नहीं यहाँ पे कैसे बढ़ेगा थोड़ी, इंटरेस्ट भी फिक्स रहता है सर, इंटरेस्ट भी आपका क्या रहता है, फिक्स रहता है, और फिक्स कॉस्ट भी वो बदलता नहीं है। हाँ मैं अब सारे क्वेश्चंस करूँगा। इंटरेस्ट कैसे आया, इंटरेस्ट देखिए आपका कैसे आया मैं बता देता हूं आपको। ये पॉइंट आपने निकाला, ये पॉइंट आपने निकाला, और ये वाला ना आपको देखो, ये वाला आपने गिवन था और ये वाला भी गिवन था, तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस हमेशा इंटरेस्ट आएगा। ये डिफरेंस है, क्या है ये डिफरेंस। डिफरेंस वाला मैंने क्या करा, यहाँ से सिर्फ परसेंटेज इंक्रीज कर दिया। कितने परसेंट, सवाल में खुद कह रहा था पांच परसेंट, तो मैंने पांच परसेंट बढ़ा दिया, इसलिए इंक्रीज का हो गया। अभी और भी खूब सारे क्वेश्चंस करने हैं जो कि समझ में आ जाएगा। कॉलम में E B P B T, P B T तो दे तो रखा है, प्रॉफिट बिफोर टैक्स है ना, तो इसको ईबीटी कह लो या कह लो पीबीटी, दोनों बात एक ही है। अर्निंग बिफोर टैक्स या प्रॉफिट बिफोर टैक्स, दोनों का मतलब ही एक ही है, ठीक है।